नमस्कार स्वागत है आपका समाचार एक्सप्रेस में मैं आपके साथ नहा वर्मा पूरे देश में करोना नामक वैश्वीत महामारी को लेकर प्रधान मंतरी नरिंदर मोदी द्वारा 14 अपरैल तक लोकडाउन के आदेश जारी किये गए जिसके चलते पूरे देश में लोकडाउन है और कई राज्यों में कर्फ्यू भी लगा दिये गए जैसा कि आप जानते हैं कि समाचार एक्सप्रेस की टीम आपको प्रते दिन इस महामारी को लेकर अपडेट कर दिया रही है बुदवार को जहां समाचार एक्सप्रेस की टीम ने आपको कर्णाल की सड़ को और बाजारों का हाल मतायाइ था तो वही जीरवार की टीम ने कर्णाल के समाने अस्पदार का दो राणाया और वहाँ इस बिमारी से निपटने के लिए की गई विवस्थाओं का जायसा की लिए कोरतलब है कि भारत सरकार द्वारा जारी की गई काइडलाइन के अनुसार मरीजों को अस्पताल में कम से कम आने के लिए कहा गया है ताकि वहाँ भीड ना हो सकी इसके चलते करणाल के समानी अस्पताल में मैडिसीन विभाग, छाती रोग, विशेशके, इस्त्री रोग, विशेशके के साथ साथ केवल बच्चों के संबंदित रोगों की चांच के ये ओपीडी खोली दे बाकी उपीडी को फिलहाल अगामी निदेशों तक बंद कर दिया गया है आज जब समाचार एक्सप्रिस की टीन समानी अस्पताल में उपची तो वहाँ मुझूद अस्पताल के अधिकारी और करमचारी मरीजों को समझाते नजर आए कि वह अस्पताल में तब ही आए जब एमर्जन्सी हूँ अनिधा घर पे रहे और सुरक्षित रहे एक डिस्टेनेंस को मेंटेन करने के लिए अस्पताल के करमचारी लोगों को एक दूसरे से दूर करते नजर आए और सफेद पट्टी का निशान लगाते लिए नजर आए जहां पर मरीजों को खड़ा होने के लिए कहा गया पहले आप देखी यह एक विशेश रिपोट्ट मैं तरुम मदान कैमरा परसन सन्नी चोदरी के साथ संबाचार एक्सप्रेस के लिए और इस समय मुझूद करनाल के संबाणने हस्पताल में जिसको यहां पर हम आपको दिखाना चाहेंगे किस तरह से करोना जैसी विंकर विमारी से निपटने के लिए स्वास्ते भागने जो तयारियां की है उन पर पूरी तरह से सफल हो पा रहे है या नहीं इनका जायजा लगातार लिया जा रहा है मरीजों को लगातार समझाया जा रहा है आना वशक तोर पर वो हस्पताल में नहीं इसके लिए विन्हें सकते दायत दी जा रही है आपको कैमरा पर सनी चोधरी को मैं कहना चाहूंगा कि वह दिखाए कि इस तरह से डिस्टेंस मेंटेन करने के लिए लगातार लाइने लगाई जा रही है इससे पहले हा प्रका और बाकी सब लोगों का बला होगा क्योंकि एक ऐसी बीमारी भी है जो फैलने से फैल जाती है इसके इलावा इस समय नागरिक अस्पताल के अंदर जहां पहले मुरीजों के संखिया 21-22 तक तीव है अब गिनी चुनी रहे गई है क्योंकि यहां पर स्वास्ते इभा करें अन्य था अपने आस्पडोस से ही दवाई लेकर खांसी जो काम जो लगता है उनको उसका वुचार ले सकते हैं क्योंकि यहां पर आने से ज्यादा भीड जुटने से संक्रमन का खतरा बढ़ता है यही स्वास्ते इभाग बार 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 और लगातार लोगों में जुटे हैं ताकि लोग एक-ेजमीटर की दूरी पर खड़े यह देखि यह भी समझा रहे हैं इनको भी देखो काफी बिअनको काफी पना कर रखें बहुत स्वास्तर भाग द्वाग जो जारी की गई ही है कि झारश्ते कि तार पालना में जुटा है उसके पालना में जुटा है लेकिन उसके साथ दो चोटे बच्चों को देखकर समाचार पहले आप देखें कि हमारे समधाता तरुमदान ने मरीजों से क्या बाद चाहिए सर आप कहां से हैं किस लिए आए हैं मैडम को दिखा नहीं हो आपको इस विमारी के बारे में पता है सब्सक्राइब करना चाहिए कि यदि अवश्यक हो तो ही आप आए नहीं तो अपने घरों में रहें सुरक्षित रहें सर मेरी बात सुनों जब सभी लोग अपनी जोब चोड़के गर मैड़ जाएंगे तो उनको गर जारा कहां से चलाएगा अब जाएंगे जिन यहां डेली में बेजिक मुझदूरी करके आपना घर का चलाएं वह घर का कर्चा को चलाएगा इसके बारे में इतना कहना चाहेंगे कि जान है तो जहान है लेकि आप से एक अपील मेरी ओर भी है कि किर्प्या इन छोटे छोटे बच्चों को लेकर इसा सरकास से भाग और भारा सरकार जारी जारी कर जुका बच्च बच्चों को बच्चों को सब्सक्राइब ना इनको घर भी छोड़ आएंगे तो किसके बुर्व से छोड़काएंगे आपका शिविर शिंग जी आप मैं उस्पिटल जी दुच्यार पांदीन से ना हमारी सरकार पूरा फाइदा कर रही है हर जन्ताने भी समयना है कि जैसे मान लिहाद हमारी सरकार हमारे लिए जीवन दान देने का सहयोगत है हमें भी इसमएं अपना हाथ सहयोगका दाना चाहिए आपने स्वास्थे बाग के डिवाजरी पड़ा भी होगा सोना भी होगा उनका ये कहना है कि अगर कोई अमर्जंसी है तो यह अप अस्पताल में आएं अन्य था घरों में ही रहें क्योंगि घरों में स्टे एड होम यानि सयम पड़ते हैं तो सितम से बचवाएंगे आप जी सब्सक्राइब करता हूं और जी प्राइवेट जोब ने कारण रात की जोब लग जाती कई बार दिन के लिए स्टाप कमाने से डबल भी करने पर करने पड़ती है तो इसलिए सब्सक्राइब नजर आई जहां मरीजों को खड़ा होने की सलाहा दी और यह कहा गया कि वह एक एक करके आगे आएं और दवा ले ले अधिक भीट ना ही करें इस बारे में एक दवा विक्रेता से बादचीत की गई तो उन्होंने बताया कि जितना हो सके हम अपने आपको सुरक्षित रखी जरूरत हो तो घरों से बाहर आएं अन्यधा घर में कि लिए देखे एक वि इसी तरह से समाज के जागरुक लोगों ने एक लक्षमन रेखा खीज दिए मैं कैमरा पर सनीजी को कहना चाहूंगो कि यह लक्षमन रेखा जो वाइड कलर की लगाई गई है कि रिप्या इसको दिखाने का प्रयास करें ताकि अधिक से अधिक लोग जागरुक हो सकें और आपका प्रयास रहानी है जिस तरह से मोदी जी ने कहा था कि घरों के लग्षमन रेखा खीज दी तो मैं यह जानना चाहूंगा कि आप किस तरह से लोगों को जागरुक करने का प्रयास कर रहें जैसे प्रदानमंत्री जिने आगरे किया है वेंसे ही हमने किया है एक एक पेशनट को दुवाई देते हैं उसको भेज के फिर दूसरे को बुलाते हैं जो समान्य हस्पिताल से आपके पास मरी जाते हैं जग सर उन पर अच्छा-खासा फरक पड़ा होगा समाणिय अस्टालें बहुत कम रीज आ रही है इस टेम्स सर आपका समाज को क्या अपील करना चाहिंगे कम से कम घर से बाहर निकलो और जुरूरी हो तब निकले वरना मत निकले इनका भी यही कहना है कि जुरूरी हो तो ही घर से निकले, otherwise stay at home ही इस बिमारी से बचा जा सकता है एक बार फिर से ये परियास और मैं लोगों से यही अपील करना चाहूँगा कि ऐसी ये लक्षमेंट रेखा हो भी अपने घरों के बाहर अपनी दुकानों के बाहर खीच लें ताकि डिस्टेंस बना रहे और यहाब बिमारी ना फेले मैं तरुन मदान कैमरा परसन सनी चोदिर के साथ समाचार एक्सप्रेस के लिए इसके बाद समाचार एक्सप्रेस के टीम ने करनाल के सीमो दोक्टर अश्वनी अहूजा से विशेश बात जीत समाचार एक्स्प्रेस के साथ बाचीत के दुरान सीमों डॉक्टर अज्मिनी अफूसा ने बताया कि करनाल में अभितर करोना का एक पी केस पोजिटिव मिन पाया गया है बुद्वार शांक को चार सेंपल लिये जिनकी रिपोर्ट आनी भी बाता है इसके अरावा इससे पहले लिये थे तेज सेंपल नेगिटिव पाय गया विवस्थाओं को लेकर उन्हों नहीं जानकाई लिए कि करनाल का स्वास्ते की थाग अपना शत्प्रतिशत सहयोगी रहा है बातचीत के दुरान उन्होंने बताया कि करनाल जीले में इस समय करीब 90-95 मरीज होम क्यूरिटाइन है और इस से पहले करीब 140 मरीज अपना 28 दिन का क्यूरिटाइन पेरियड पूरा कर चुकी है सभी के सभी मरीज एसीम टोमेटिक पाए गए है जब कि 375 मरीज ऐसे हैं जिन पर लगातार स्वास्ते विभाग की तजर है एक सवाल के जवाब में उन्होंने बताया कि यदि निकट भविश्य में यह बिमारी फैल्दी है तो इससे निपटने के यह स्वास्ते विभाग के पास पर्याप्त मात्रा में साधुन उपलक्त है उन्हेंने जानकारी थी कि मौदूधा समय में सामानी अस्पताल में 30 और मेडिकल कॉलेज में 80 आइसोलेशन बैटन और मेडिकल कॉलेज में 20 लेटर सुवीधा भी उपलक्त की गई है इसके अलावा सरकार के निटेशों के अनुसार नीजी अस्पतालों से भी बात की जाएगी आवशक्ता पढ़ने पर बड़े और नीजी अस्पतालों की सेवाई नीज आ सकते हैं एक एन्य परशनी के जवाब में उन्हें बताया कि नेवल में जो अस्थाई अस्पताल में बनाया गया है वहां मुझूद समय में आठ लोग हैं इसमें चार लोग कल ही आए हैं इनकी ट्रेवल इस्ट्री है और वो लोग हाई रिस्क एरिया से आएगी इनकी जाच के लिए डॉक्टर, काउंसलर और एंबूलेंस जैसी सभी सुधाई 24 घंटे टैनाब लेगे मरीजों के लिए खाने पाने का प्रबंध भी विभाग द्वारा किया जा रहा है समाज के नाम संदेश देटे हुए उन्होंने बताया कि इस बिमारे को लेकर खबराने के बिल्कुल भी जरूरत नहीं है साथ खानिया बरत कर खर पर रहकर किससे बचा जा सकता है देखें करनाल से समधाता तो मदान की पूर्च करनाल में कल साएं तक 23-27 लोगों के सेंपल बेजे गए थे जो चार सेंपल उसमें 27 में से कल लिए गए थे 23 सेंपलों की रिपोर्ट हमारे को कल शाम को रिसीव हो चुकी थी 23 के 23 अभी करनाल में नेगेटिव है कोई भी केस अभी करनाल जिला में पॉजटिव नहीं मिला है हमारे पास 90 से 95 के करीब पेशेंट ऐसे हैं जो हॉम कॉरंटाइन पे हैं और टोटली और टोटली एसिम्टोमेटिक हैं 140 मरीज हमारे 28 दिन का कॉरंटाइन पूरा करके भी एसिम्टोमेटिक रहे हैं और वो अभी भी हम उनके उपर वाच रखे हुए हैं कि किसी टाइब का कोई सिम्टम्स होगा टोटल हमारे पास जो 375 के करीब जो पेशेंट हैं हमारे टोटल अंडर सर्विलेंस चल रहे हैं उन में से अभी भी किसी को भी किसी टाइब का कोई मतलब सेंपल जिन का लिया वो नेगेटिव हैं और उनके वो एसिम्टमेटिक हैं हमारे डेली सर्विलेंस एक्टिविटी में आ रहे हैं एक जो हॉस्पिटल कुंजपुरा नेवल में बनाया हुआ है वहाँ पे हम अभी तक वो है हॉस्पिटल बट उसमें अभी तक हमने कल तक चार थे और कल एक उपलाना से एक फैमिली आई थी उनके चार बंदों को कल रात फिर से उब्जर्वेशन पे रखा था क्योंकि वो सारे अभी भी एसिम्टमेटिक हैं बट ट्रेवल की इस्ट्री है इटली वाले हाई रिस्क एरिया से आय हुए है इसलिए उनको वहाँ अंडर उब्जर्वेशन रखा हुआ है क्योंकि उनके पास अपने पास घर पे इसायद होम कॉरेंटाइन की फैसिलिटी जितने पांच मेंबर थे फैमिली में तो उनके पास अलग-अलग वो प्रवाइड नहीं कर सकते थे उनको वहाँ रखा हुआ है वहाँ पे आर्ट जो भी पेशेंट है वो सारे के सारे हमारे अंडर अब्जर्वेशन है अंडर सर्विलेंस एक्टिविटी है कोई भी उनको एक कॉंसलर भी बेजा जा रहा है उनके तहत उनकी डाइट का आरेंजमेंट एड्मिस्टेशन द्वारा भी किया गया है और एंबुलेंस एवा भी दे रखी है डॉक्टरों की ड्यूटी भी लगा रखी है किसी भी टाइप का कोई भी मतलब उनके अंदर कोई लक्षन होगा तो accordingly वो हमारे हल्प लाइन नंबर पे या वहां की टीम हमारे को इनफॉर्म करेगी और हमारे होस्पिटल में 43 बेट्स आईसोलेशन के लिए जनरल हास्ताल में और 80 बेट कलपना चावला में त्यार हैं किसी भी टाइप की अमर्जेंसी को टैकल करने के लिए उस में सभी ताइप की basic facility हमारे पास हैं कलपना चावला होलों के पास ventilator हैं GH में चलो ventilator तो नहीं है और सरकार की हिदायतों के इनफार सभी private hospital원 से सारी detail मंगवा के उनके पास कितने beds हैं और कितने ventilators हैं उसके तहत सारा infrastructure बना के report टाइम टू टाइम पहले भी भेजी गई हैं आज फिर माहनी देशक द्वारा कोई डिटेल रिपोर्ट मांगी गई है वो अभी बना के भेजी जा जैसे हस्पितालों से मांगा गाथा किसी हस्पिताल नहीं हां भरी है कि वो अपना हस्पिटल इस बीमारी फैलती है तो उसको देने के लिए तैयार हुआ ऐसा है यह अभी सरकार की तरफ से package system release गए जैसे कोई भी सरकारी या कोई भी private hospital पैनल पे आता है तो सरकार certain terms and condition पे पैनल पे hospital की services पैनल, M-Panel करती है तो M-Panel करने के उपरांत वो अपना basic infrastructure, manpower और speciality जो जो वो कर रहे हैं उसके तहत वो देंगे उसमें आयूश्वान भारत का भी पैकेज है और COVID-19 के लिए भी सरकार ने पैकेज डिक्लेर किया है उन दोनों में से जोन सा भी कम होगा वो पैकेज उनको चार्ज करना होगा ये सरकार की हिदायते कल प्राप्त हुई थी शाम को वो हमने IMA के प्रेजडेंट के थूँ और बड़े-बड़े आस्तालों को डिरेक्टली अपनी तरफ माध्यम से भी भेजी है उनका ये एपिडिमोलोजिक एक के तहत यदि भगवान न करे कल को कोई बहुत जादा पेशेंट बढ़ते हैं तो एपिडिमोलोजिक एक के तहत हम सारा उनसे जब वो बिलिंग्ली और नोट विलिंग्ली लिया जा सकता है वो अभी आठगीर के डेट में उन्होंने अपनी तरफ से कनाल जिला में पचास टोटल हमारे पास वेंटिलेटरी स्पोर्ट वाले होस्पिटलों ने हमारे को रिपोर्ट दे रखी है जो उपर हमने रिपार्टमेंट और सरकार को भेजी होई है 12 वेंटिलेटर स्पोर्ट हमारे पास कल्पना चावला में है इसमें से 47 के करीब जो हमारे वेंटिलेटर है वो बर्डों के लिए है और ते इसमें तर्फेट्रालीज और 15 के करीब हमारे जो फिया बच्चों के लिए वेंटिलेटर एंटेलेटर हैं तो यह वेंटिलेटरी स्पोर्ट है हमारे सोलह सो के करीब बैठ से हैं आपने तेमपरेरी ऊस्पिटल उसमें 136 ए और ह मारे पास 170 परैवेट में इन सारी त्यारीयों के सात्थ हम वह कर रहे हैं और बाखी बड़े बड़े होस्पिटल से पार्क से पाक से हॉस्पिल सिंगनस अपने उस्पिटल और अम्रभा माय 안va निंसे भी पूरा इनको पैगे भेज के भी इन से डिसकस करके भी जोई भी आएगा और जब यदि जूरुत पढ़ेगी तो Epidemiology Act के तहट सारे hospital को सरकार की हिदायतों के अनुसार काम करने के लिए पहले से ही अफगत कराया जा रहा है उनको पहले से ही तियार किया जा गाओं में क्या स्थिती होगी गाओं में कहीं पे भी पूरे मैंने आपको जैसे अभी बताया 300 पिछेतर प्लस 380 के आसपास जो बंदे हैं जो ट्रेवल हिस्ट्री हमारे को सेल्फ डिकलेरेशन के तहप या आप लोगों के माध्यम से या एड्मिस्टेशन के माध्यम से या हमारे वरकरों के तेम करण एम्ट्राम के माध्यम से ना टोटल जितना मैंन पावर है वो जिसकी भी इंफरमेशं किसी भी माध्यम से पहले है तो हम से अंडर सरविलेंस अकटिव्टिय में डालेते हैं हमारी टीम उनके घरो हमें जाती है उनसे पूषिती है उनकाूस जीकलेरेशन इनन्र पर वापिस आये हैं उनका हम 14 दिन क्वारेंटाइन करते हैं 14 दिन हम उनको अन्टर Councillor अब्जर्वेशन रखते हैं होम कॉरेंटाइन पर उनको सारी ओम क्वारेंटाइन की शर्थे हम समझाते हैं और उनको बताते हैं कि आप अपने घर में आइसोलेशन मेरे अपने बाकी परिवार से भी और कोई भी लक्षन आएगा तो हमारे को हेल्प लाइन नंबर पर इंफर्म करें पर्टिकुलर दो एंबुलेंस इसके लिए भी तियार की हुई हैं एंबुलेंस के माध्यम से हम उनको पर्सनल प्रोटेउक्शन करते हुए उनकी भी प्रोटेउक्शन करते हुए हास्पिडल मेरे ले के आएckenगे specialist डक्टों से जाच कराएंगे यदि उनको isolation में रखना होगा तो रखा जाएगा और sample बेजना होगा तो sample बेजा जाएगा यह travel history self declaration form पे base पे है self declaration यदि आपने या मैंने अपना नहीं किया तो वो purely और purely हमारी अपनी भी social responsibility के तहत हम हमारी अपनी कमी है हमारे पास जहन से भी आरा चे सरकार के माध्यम से आया चे airport के माध्यम से आया initially जो हमारे पास 200 के करीब list आई थी वो purely हमारे पास airport से और state की तरफ से आई थी 580 की एक list एक बार आई थी जिसमें हमारे जिला के 85 के करीब वरकर थे बंदे थे passenger थे जो वीदेश से travel करके आया थे उसके बाद से सारी हमारी टीमों ने सर्च करके सभी ब्लोकों से सातों ब्लोकों से टोटर ले रखा है अब भी कभी अब हमारे पास आता है कि फलान गाउं से हम बोल रहे हैं वहां पे फलान गाउं से फलान अच देश से travel करके आया हुआ है तो हम उनसे WhatsApp मैसेज पे या SMS मैसेज पे उसकी डिटेल मंगवाते हैं देखते हैं हमारे सर्विलेंस पे यदि नहीं हैं तो हम उससे वो डिटेल लेके हम अपने सर्विलेंस एक्टिविटी में उसको डालते हैं और अकोडिंगली उसके घर पे टीम बेज़के उससे सारी डिटेल सेल्फ डिकलेरेशन फॉर्म भरवा समाज से मैं यही कहना चाहता हूँ किसी भी सेंस में उनको COVID-19 से डरने की जरूरत नहीं है हमारे भारतिये कंडिशन में हर्याना के रहने वालों में हमारी जितनी क्लाइमेटिक कंडिशन से हैं जितने हमारा सरकम्स्टांसेज हैं यह सारे हमारे अंदर भगवान की दैसे काफी अच्छी इमिनिटी देते हैं और अभी सिर्फ और सिर्फ जिनके चाए नॉर्मल फ्लू है या किसी टाइप का भी फ्लू है उनको आप बंदों से एक या डेड़ मीटर के डिस्टेंस में रहके परसनल प्रटेक्टिव मेयर चाए आप अपना गमचे से तीन चार लेयर में बंद के अपना फेस मास्क बनाएं चाए आपको फेस मास्क मिल गया है तो वो यूज करें और नहीं तो आप उनको चार लेयर में फोल्ड कर लें दो रुमाल को उसको डबल लेयर में यदि करेंगे तो वो चार लेयर बन जाएंगी उसको लेके अपना बांद के रखें पांच गंटे बाद उसको गरम पनी से धोके थोड़ी दिर बाद उसको सूख जाते हैं दुवारा यूज़ कर सकते हैं सबसे बैस्ट और एक हैंड प्रेक्टिस दिन में कम से कम आठ से दस बार लिक्विड सोप से अपने हाथ दोएं अच्छी तरह से उलियों के बीच में हाथ दोएं किसी टाइप से किसी को डरने की जुरूरत नहीं है यदि डरेंगे तो हमारी इमिनिटी भी उतना काम नहीं करती बोडी हमारी इमिनिटी किसी भी टाइप के वाइरल को भार फैकने की शक्ती रखती है यदि हम मैं एक संदेश उन लोगों के लिए जरूर देना जाता हूँ जो एजड हैं या जो शुगर या किसी और सिस्टमिक बिमारी से सीरियस बिमारी से हार्ड डिजीज से अस्तमा से इस टाइब की किसी बिमारी से ग्रसीत हैं वो अपना स्वेशल प्रोटेक्शन रखें और उनके अंदर किसी टाइब का कोई भी यदि लक्षन आता तो अपने कंसर्ण डॉक्टर से मिलने सेंपल सरकार की हिदायतों के अनुसार यदि लिया जाएगा तो अभी तक जैसे पैसेंजर है या कोई लैब डाइगनोस्टिक पेशेंट है उनके कंटेक्ट में आने वालों के सेंपल लिये जा रहे हरे हरे एक बंदे के सेंपल नहीं लेने हैं वो डब्लू एचो भारत सरकार हरेणा सरकार की गाइडलाइन के अनुसार वो करे हम अपनी तरफ से बखूबी करने की कोशिश कर रहे हैं जनता को मैं अशौर कर रहा हूँ अपनी तरफ से हम अपना 100% देंगे जनता को भी सहयोग की अपील करता हूँ कि वो अपने घर में हॉम कॉरेंटाइन वाले हॉम कॉरेंटाइन फॉलो करें अपनी जो भी डिफरेंट डिफरेंट बिमारियों के लिए यदि वो अपने टीटमेंट पे हैं तो वो अपना रेगुलर टीटमेंट लें और अपने personal protective मेयर जैसे hand washing और face mask का प्रियोग करें और किसी भी type से किसी को घबराने की जुरूत नहीं देखिए ये थे हमारे साथ CMO डोक्टर अश्वीन उजजा जी जीनों ने बताया कि इस बिमारे से बिलकुल भी घबराने की जुरूत नहीं है स्वास्थे इभाग अपने 100% दे रहा है और यदि समाज भी अपने 100% देगा तो इस बिमारे से लड़ा जा सकता है इस बिमारी को बगाया जा सकता है क्योंकि हर्याना या भारत भारत के लोगों को स्वास्थे अथ्वा बाता बरन ऐसा है कि उनका अम्यून सिस्टम ज्यादा बहतर रहता है और वो इस बिमारी से लड़ भी सकता है इसलिए इस बिमारी को लेकर बिलकुल भी घबराना नहीं है मैं तरुन मदान कैमरापरदर सन्नी चोधरी के सा समचार एक्स्प्रेस के लिए थन्यवाद ऐसे ही लेटेस कोबरे पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइज, शेर और सब्सक्राइब करें घबनेवाद